Hello friends, welcome to all in one. Friends, आज मैं आपके लिए कक्षा छः हिंदी की एक नई शिक्षण योजना बनाकर लाई हूँ, जिसका प्रकरण है इसे जगाओ। मुझे उम्मीद है कि यह शिक्षण योजना आपको पसंद आएगी। यदि ये शिक्षण योजना आपको पसंद आती है तो इसे अधिक से अधिक ग्रुप्स में शेयर करें, लाइक करें तथा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि जब भी मैं कोई शिक्षण योजना डालूँ तो आपको तुरंत मिल सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम डालेंगे शिक्षण योजना, उसमें चार कॉलम बनाएँगे, दिनांक, कक्षा, विषय और समय। कक्ष दिनांक हम छोड़ देंगे, जब हमें पढ़ाना होगा तब हम दिनांक डालेंगे। कक्षा छः, विषय हिंदी और समय चालीस मिनट। लर्निंग आउटकम में बच्चे काव्य का रसास्वादन करते हैं। बच्चे बहुत सी कविताएँ लयबद्ध सुनाते हैं। प्रकरण के अंतर्गत इसे जगाओ। सीखने सिखाने की सामग्री, कविता जगाने से संबंधित कोई कविता लिख लेंगे, जैसे हम लोग पढ़ चुके हैं, उठो लाल अब आँखें खोलो, पानी लाई हूँ मुँह धो लो। इसी टाइप की एक कोई माँ जिसमें बच्चों को जगा रही हो, ऐसी कविता एक चार्ट पेपर पे लिख लेंगे और बगल में एक उसके सुंदर चित्र बना लेंगे। और पाठ्य पुस्तक पुस्तिका, चौक डस्टर, दीक्षा ऐप पर उपलब्ध सामग्री। दीक्षा ऐप पे उपलब्ध सामग्री को भी हम बीच में, पाठ के बीच में शिक्षण के दौरान दिखा सकते हैं। सीखने सिखाने की प्रक्रियाएँ एवं गतिविधियाँ में हम चार कॉलम बनाएँगे, क्रम संख्या, चरण, समय और आकलन के तरीके। क्रम संख्या में हम क, ख और ग लिखेंगे तीन भागों में विभाजित करके, और चरण में भी हम तीन हेडिंग्स डालेंगे, शिक्षण के शुरुआत में, शिक्षण के दौरान और शिक्षण के बाद। शिक्षण की शुरुआत में हम एक गतिविधि डाल रहे हैं। इसमें सभी को पता है कि गतिविधि पे बहुत ज़्यादा जोर है और शिक्षण योजना बहुत लंबी नहीं बनानी है, छोटी सी संक्षिप्त शिक्षण योजना जिसमें आप बस ये बताना है आपको कि आपने कैसे पढ़ाया। ये नहीं कि आप उसमें कविता लिख दे रहे हैं ढेर सारी, भावार्थ लिख दे रहे हैं। बस आपको संक्षिप्त में विवरण देना है कि आपने कौन-कौन से उसमें गतिविधि कराई, क्या करवाया, बस इस चीज़ का विवरण देना है। कैसे इसी मतलब उसमें कविता वविता नहीं लिखनी है। तो इसमें जो है समय हम लोग शिक्षण की शुरुआत में पाँच मिनट देंगे और आकलन के तरीके में बातचीत तथा प्रश्नोत्तर। शिक्षक चार चार्ट पेपर जो है उस पर लिखी हुई कविता लयबद्ध से बच्चों को सुनाएँगे और प्रश्न करेंगे। तो हमने यहाँ एक कविता लिख दी है। आपको अगर कोई कविता आती हो अलग से तो आप उसको लिख सकते हैं। सभी लोग जो शिक्षक हैं इस कविता को बचपन में पढ़े होंगे या इसी टाइप की कोई ना कोई कविता ज़रूर पढ़े होंगे। तो कविता पढ़ने के बाद शिक्षिका या शिक्षक प्रश्न कर सकते हैं कि कविता में माँ क्या कर रही है, तो बच्चे जाहिर सी बात है कि बता देंगे कि बच्चे को उठा रही है, जगा रही है। तब हम इसे जगाओ, बच्चों से बताएंगे कि हम आज एक कविता का रसास्वादन करेंगे जिसका प्रकरण है इसे जगाओ।
इसके रचयिता श्री भवानी प्रसाद मिश्र जी हैं। अगली हेडिंग होगी हमारी शिक्षण के दौरान। शिक्षक कविता को लयबद्ध उचित आरोह अवरोह में पढ़ने के उपरांत भावार्थ भी बताएँगे। काठिन्य निवारण श्यामपट्ट पर करते जाएँगे। अंत में कविता का पाठ कक्षा के बच्चों को दो यानी जोड़े में बांटकर करवाएँगे। दो दो बच्चों को बुलाएँगे और उसी कहेंगे कि लयबद्ध तरीके से कविता को पढ़कर सुनाओ और बाकी बच्चों का अवलोकन भी करते रहेंगे। और इस प्रक्रिया में हमको 20 मिनट का टाइम लगेगा और उसमें हम देखेंगे कि अवलोकन लिख देंगे आकलन के तरीके में। इसके बाद है शिक्षण के बाद में यानी अंत में गतिविधि। एक गतिविधि फिर इसमें डाल दी है शिक्षक बच्चों को माँ, यानी कि बच्चों को माँ और बच्चे जो है बनाकर बच्चों में से ही दो बच्चों को उठाएँगे, एक को माँ बना देंगे, दूसरे को बच्चा बना देंगे और इस जो कविता है इसका रोल प्ले करवा सकते हैं कि माँ कैसे बच्चों को उठाती है। जैसे एक बच्चा माँ बन जाए, दूसरा बच्चा बेटा, और इसमें अभिनय कराएँगे। इस गतिविधि से बच्चे थोड़ा सा बोल्ड बनेंगे, उनका जो संकोच होगा, अधिकतर बच्चे संकोची प्रवृत्ति के होते हैं, सामने नहीं आना चाहते हैं, स्टेज पे नहीं आना चाहते हैं, तो वो उन, उसमें सुधार होगा। गृह कार्य के अंतर्गत सभी बच्चे कविता को कंठस्थ करके आएँगे। बच्चे कविता अभ्यास कविता के अभ्यास प्रश्न को करके लाएँगे। शिक्षक की आगामी योजना, पाठ को आवश्यकता अनुसार कई वादनों में पढ़ाने के लिए खंड खंडों में विभाजित करके शिक्षण योजना बनाएँगे। तो फ्रेंड्स, ये शिक्षण योजना आप दो से तीन चार जितना दिन आपको लगेगा, क्योंकि एक दिन में तो ये शिक्षण योजना ख़त्म नहीं होने वाली है, उसमें उसी हिसाब से शिक्षण योजना तैयार कर लेंगे। Thank you for watching my video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो इसे आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे लाइक करिए। So friends, bye bye.